ये देखिए गाइस, आज की बहुत अमेजिंग अमेजिंग सी ट्रिक एंड tricks होने वाली हैं, जो कि आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली हैं। डेली डेली के रोज के काम जो होते हैं, अगर वो इन ट्रिकों से किए जाएँ तो बहुत काम आसान हो जाता है लाइफ का। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Chhaya Mishra blog 2M पर। गाइस देख सकते हैं ये हमारे भाई का बिस्तर है और ये वर्क स्पेस भी है, मतलब वो यहाँ काम भी करता है अपना लैपटॉप पर। तो देख सकते हैं सारा कुछ रखा हुआ है। तो क्या है, भाई को रोज कुछ ना कुछ काट लेता था, हम लोग जान ही नहीं पाते थे कि क्या काट रहा है, उसके दाने पड़ जाते थे बहुत ज्यादा। तो एक दिन हमने देखा इस पर गौर से गौर किया तो देखा कि इस पर चींटियां बहुत ज्यादा हैं, रेंग रही हैं चींटियां, तो वही काट लेती हैं। भैया भाई जान नहीं पाता था कि चींटियां हैं। तो होता क्या है, इसके लिए कूलर रखा हुआ था, भाई के लिए कूलर रखा है क्योंकि गर्मी बहुत ज्यादा हो रही, कूलर चलाता है। कितना भी कुछ भी करे तो उससे क्या है, छींटें आती रहती है पानी की, तो नमी रहती है इसके बिस्तर पर थोड़ी सी, तो उसकी गर्मी से बचने के लिए चींटियां इसके बिस्तर में आ जाती थी, जिससे कि चींटियां काटती थी, जान नहीं पाता था भाई, तो उससे थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती थी चींटियों की वजह से। तो ये देख सकते हैं। तो करना क्या है, कुछ नहीं करना है, सेम अपना देखिए आजकल के घर होते हैं छोटे छोटे, तो धूप घरों में नहीं आ पाती, लेकिन गर्मी और उमस तो रहती ही रहती है। तो क्या करना है, अगर आपके यहाँ धूप आती हो तो आप धूप में बिस्तर डाल दीजिए तो चींटियां चली जाएंगी। उसके बाद में ये प्रोसेस करिएगा। अगर धूप नहीं आती है तो आप ऐसे ही सेम प्रोसेस कर सकते हैं। तो ये लेना है कपूर, देखिए इस तरह से मसलते हुए पूरे बिस्तर पर डाल देना है। इससे क्या होगा ना कि चींटियां कपूर की स्मेल से वो भाग जाएंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आसानी से चींटियां गायब भी हो जाएंगी और काटेंगी भी नहीं। तो जहां पर चींटियां हों, अगर कहीं पर भी चींटियां हों तो आप कपूर कपूर का स्प्रे बनाकर छिड़क सकती हैं या कपूर डाल सकती हैं। डालने वाली जगह हो तो कपूर डाल दीजिए जिस बिस्तर पर है। स्प्रे वगैरह नहीं कर सकती मगर कपूर तो डाल ही सकती हैं। कपूर डालने के बाद अगर चींटियां भाग जाती हैं फिर झाड़ दीजिए आप बिस्तर को। तो बस सेम क्वांटिटी सेम काम करना है, कुछ नहीं करना है, बस कपूर का इस्तेमाल करना है क्योंकि कपूर बहुत जरूरी होता है। एक तो इससे निगेटिविटी भी दूर होती है और काफी अच्छे से ट्रिक भी रहती है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं कि देखिए अगर कूलर वगैरह में पानी लंबे समय तक भरा रहता है ना, तो उससे क्या होता है, एक स्मेल सी आने लगती है। तो उसमें क्या करना है, आपकी मतलब पानी की टंकी से स्मेल ना आए तो उसमें कुछ नहीं करना है। एक कपूर का टुकड़ा ले लीजिए आप छोटा सा, और इस तरह से ये देखिए छोटा सा कपूर का टुकड़ा ले लिया है और अब अपने कूलर की टंकी में डाल देना है पानी में। इससे क्या होता है, एक तो कपूर की थोड़ी सी भीनी भीनी सी खुशबू भी आती रहती है, मक्खी मच्छर भी नहीं होते हैं और, और ऊपर से स्मेल भी, बैड स्मेल भी नहीं आती है। तो काफी अच्छी ट्रिक है, एक बार अप्लाई करके जरूर देखिएगा क्योंकि इस समय गर्मियों में कूलर वगैरह तो सभी चलाते हैं, तो बहुत अच्छी ट्रिक है।
तो अगर ये समझ में आई हो ट्रिक तो प्लीज़ लाइक करिएगा। चलिए आगे देख लेते हैं कि आगे हम कौन सी ट्रिक लेकर के आए हैं। तो चलिए देख लेते हैं। इस तरह से देखिए गाइस, हम क्या करते हैं, चलिए धूप बत्ती सभी लोग लगाते हैं पूजा पाठ की जगह पर। तो क्या होता है ना कि धूप बत्ती जलती नहीं है, पूरी जलती नहीं है, बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है। चलिए अभी हम दिखा भी देंगे आपको जला करके। तो देखिए ये हमने लंबे लंबी लंबी सी जैसे सभी लोग बना करके जलाते हैं उस तरह से देखिए ये जला करके रखी है। तो बत्ती को ये देखिए इस तरह से लगाएँगे और ये देखिए, तो देखिए कुछ अभी देखेंगे आप खुद ही कि कुछ देर तक तो ये जलती रहेगी, कुछ देर के बाद जलने के बाद में क्या होगा, बंद हो जाती है। तो इस तरह से बंद ना हो तो हमें क्या करना है, देखिए नेक्स्ट ट्रिक, इस तरह से आप गोल कटोरी की तरह बना लीजिए अपनी धूप बत्ती को। ये देख सकते हैं इस तरह से, इस तरह से कटोरी की तरह बना लेंगे और अब इसमें डाल देंगे कपूर। देखिए गाइस, तीन चार वीडियो की रिकॉर्डिंग साथ में ही कर रहे हैं, इस वजह से थोड़ा सा गला खराब हो रहा है, तो उसके लिए सॉरी। ये देख सकते हैं गाइस, हमने कपूर की कटोरी बना, वो धूप बत्ती की जो कटोरी बनाई थी उसमें कपूर थोड़ा सा रख देना है। अब इसे जला देंगे तो क्या होगा, कपूर तो जलेगा ही जलेगा, कपूर की सहायता से जो धूप बत्ती है वो भी जलने लगेगी। एक तो कपूर जलाने से हमारे घर की निगेटिविटी दूर होती है, दूसरी बात है कपूर की खुशबू जो होती है वो पूरे जहां भी आप लगाते हैं वहां पर बहुत अच्छी सी एक अरोमा जैसी छोड़ देती है, तो बहुत अच्छी खुशबू लगती है। और आप क्या होगा, आप देखेंगे, खुद ही देखेंगे फर्क, दोनों साथ में जल रही हैं। तो देखिए अभी खुद देख लेंगे अच्छे से, कपूर जैसे जैसे जल जाएगा सारा कपूर तो बंद हो जाएगा, मगर धूप बत्ती अच्छे से जलने लगेगी। तो चलिए जब तक ये जल रही है आपको लाइव दिखाएंगे, तो जल रही है तब तक दूसरा काम कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से सिंक होती है जो आपके घर में, तो क्या होता है कि सिंक में बर्तन वर्तन धुलने के बाद में थोड़ा सा कूड़ा कचरा फंस जाता है, जो कि हाथ से निकालना अच्छा नहीं लगता है हम लोगों को, बहुत ज्यादा गंदा लगता है हाथ से निकालने में। तो इस तरह से बेकार पड़ी हुई कैंची को ले लें, इस्तेमाल करें। बेकार जो कैंची पड़ी होती है खराब, जिससे कपड़े वगैरह कटते हैं, इस तरह से आप पकड़कर सिंक के अंदर का कूड़ा कचरा निकाल कर फेंक सकते हैं। इससे क्या होगा, एक तो आपके सिंक में जो ब्लॉकेज है वो नहीं होगा, क्योंकि आपने कूड़ा कचरा निकाल कर फेंक दिया, और आपके हाथ भी गंदे नहीं होंगे, क्योंकि हाथ तो अच्छे नहीं लगते ना गंदा लगाते हुए। तो I hope आपको ये छोटी सी ट्रिक भी अच्छी लगी होगी। बाद में धुल कर रख दीजिए सिंक इस कैंची को। तो चलिए नेक्स्ट एक बात और करा करिए कि बर्तन धुलने के बाद अपनी सिंक को जिस तरह से आप बर्तन धुलते हैं उसी तरह से सिंक को भी वॉश करना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि सिंक वॉश करना, एक तो सिंक हमारी गंदी नहीं होगी तो उससे निगेटिविटी नहीं आएगी हमारे किचन में, ठीक है। तो आगे चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं कि नेक्स्ट ट्रिक क्या करनी है। नेक्स्ट नेक्स्ट ट्रिक है इस तरह से देखिए, ये हमारी मिक्सी है, तो ये लगभग लगभग हो गई होगी तीस साल से भी ऊपर की हो गई होगी मिक्सी हमारी। देख सकते हैं कितनी गंदी, कितनी डर्टी लग रही है, बहुत ज्यादा गंदी लग रही है, अच्छी नहीं लग रही देखने में। तो करना क्या है, ये देखिए इस तरह से लेना है, मिक्सी को। और मिक्सी को सॉरी गाइस देखा, वीडियो कट गई थोड़ा सा, इस तरह से स्क्रबर लेना है, उसके ऊपर डिश वॉश बार लगाना है, हल्का सा गीला करना है अपने जूने को, अच्छे से साफ़ करना है, लेकिन इस समय पर आप वायर को बाहर निकाल दें लाइट से, ठीक है। आपको मिक्सी में पानी नहीं डालना है, उसके बाद देखिए गीला कपड़ा ले लेंगे, इस तरह से सारे साबुन को पोंछ देंगे। इससे क्या होगा, आपकी मिक्सी साफ़ हो जाएगी, बिल्कुल गंदी नहीं रहेगी और पानी भी मिक्सी के जा, मिक्सी में नहीं जाएगा, ठीक है। पानी नहीं जाना दे, जाने देना है मिक्सी का, मिक्सी में, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों में पानी अगर चला जाता है तो वो खराब होने का चांस ज़्यादा रहता है। तो इस तरह से आप इसको साफ़ कर सकती हैं। और देखिए आगे आपकी मिक्सी साफ़ रहे उसके लिए करना क्या है, इस तरह से एक रबड़ बैंड लेना है और अपनी मिक्सी के जार, मिक्सी में इस तरह से फंसा देना है। देखिए ये बहुत पुरानी मिक्सी है, आप जान नहीं सकते हैं क्योंकि इस टाइप की मिक्सी बनना बंद हो गई है लगभग अब, ये बहुत पुरानी है। तो इस तरह से आप एक से दो बैंड लगा देंगी अगर रबड़ बैंड, तो क्या होगा ना कि जो भी चीज़ आप पीसेंगी इसमें, तो अगर मिक्सी से बाहर निकल कर गिरता भी है, अगर आपकी मिक्सी से बाहर निकल कर गिरता है ये, तो उससे क्या होगा ना कि आपकी मिक्सी नीचे तक नहीं गंदी होगी, क्योंकि ये जो रबड़ बैंड लगे होंगे इससे ना मिक्स जो भी गिरेगा तो वो यहीं पर रुक जाएगा, पहली लेयर में ही रुक जाएगा। अगर पहली लेयर में नहीं रुकता है तो वो दूसरे सेकंड लेयर में ज़रूर रुक जाएगा, तो नीचे नहीं जाएगा, मिक्सी हमारी गंदी नहीं होगी। अगर आपके पास रबड़ बैंड नहीं है तो आप सिंपल सा एक कपड़ा बाँध दीजिए कॉटन का, इस तरह से, ये देख सकते हैं। तो हम ये प्रोसेस ज़रूर करते हैं जिससे कि हमारी मिक्सी गंदी ना हो, ख़राब ना लगे, और तभी ये इतनी लंबे समय तक चलती भी आ रही है आज मिक्सी हमारी। तो आप लोग जान सकते हैं 30 से 40 साल चलाना बहुत बड़े बड़ा काम है किसी चीज़ को, इलेक्ट्रॉनिक चीज़ को। तो आप ये देख सकते हैं, इस, अगर आपके पास बैंड ना हो तो इस तरह से कॉटन का कपड़ा बांध दीजिए, उससे भी आपकी मिक्सी सुरक्षित रहेगी। I hope आपको ये छोटी सी ट्रिक आपको अच्छी लगी होगी। तो चलिए नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं। नेक्स्ट ट्रिक फ्रिज से रिलेटेड है। तो ये गर्मियाँ आ गई हैं, आप लोग फ्रिज की जो कूलिंग है वो बढ़ा देते हैं, सभी लोग बढ़ाते हैं, हम भी बढ़ा देते हैं। तो करना क्या है, इस तरह से देखिए आइस के पहाड़ बन जाते हैं। तो देखिए अभी तो हम नमक आपको सिर्फ डाल कर दिखा रहे हैं, इसको सबको हटा देना है आइस को। अब हम इतनी जल्दी डीफ्रेश कर देंगे, लेकिन फिर भी जो इतनी जल्दी आइस नहीं पिघलेगी तो उसमें टाइम लगेगा। तो आपको हम ये ट्रिक बताए दे रहे हैं कि जिससे कि आ, आपके आगे ना हो, क्योंकि हमारी फ्रिज में बर्फ नहीं जमती है, ये हम लखनऊ आए हुए हैं तो उसकी वजह से है। तो देखिए इस तरह से आपको नमक ले लेना है, पूरे बर्फ हटाने के बाद पूरे फ्रीजर में इस तरह से नमक डाल देना है, जिससे क्या है आपके फ्रिज में बर्फ नहीं जमेगी लंबे समय तक और आपकी जो फ्रिज है वो अच्छे से कूलिंग बनाए रखेगी। क्योंकि अगर फ्रिज में पहाड़ जैसे बर्फ जम जाते हैं ना तो फ्रिज, फ्रिज में कूलिंग अच्छे से नहीं होती है, इस वजह से फ्रीजर में ज़्यादा बर्फ ना जमे। आप लोग नमक डाल दीजिए, थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दीजिए, इससे बर्फ नहीं जमेगी। अब देख लीजिएगा आगे नेक्स्ट ट्रिक, क्योंकि इसमें गर्मियाँ बहुत तेज सी से हो रही हैं तो ठंडक बर्फ की बहुत ज़्यादा खपत होती है, बर्फ जल्दी जल्दी जम जाए उसके लिए करना क्या है, इस तरह से एक बाउल में पानी ले लें और ये देखिए गैस पर हम गर्म कर लेंगे पानी को और इस गर्म पानी को मतलब इतना नहीं गर्म करना कि उसको कतई बॉयल ही कर देना, मगर हाँ गुनगुने पानी को इसको हमको रख लेना है, जिससे कि क्या होगा ना कि इतना गर्म कर लेना है कि इस तरह से हाथ से जब टच करें तो ये आसानी से टच कर सकें, बस गुनगुना करना है। अब इस पानी को हम फ्रीजर में जमने के लिए रख देंगे तो आप देखेंगे जो बर्फ़ आपकी एक घंटे के लिए जमती है, वो आधे घंटे में ही जम जाएगी। देखिए सेम देख लीजिए वही जो पहले हमने जलाया था, धूप बत्ती आपको जलाकर दिखाई थी, वो देख सकते हैं जो हमने ऐसे लंबी लंबी बना करके जलाई थी, वो जलना बंद हो चुकी है और जो हमने गोल कटोरी की तरह जलाई थी बना करके, वो अभी भी सुलग रही है। आप देखिएगा, हम दिखाएँगे आपको अभी। तो ये देख सकते हैं, हाथ से इस तरह से करेंगे तो आप देखिए बिल्कुल भी आग नहीं रह गई, बिल्कुल भी धुआँ नहीं उठ रहा है। और इसमें देखिए जो कटोरी जैसी बनाई थी उसमें अभी भी धुआँ उठ रहा है। अभी हम आपको एक्सपेरिमेंट मतलब करके दिखाएँगे कि हाँ धूप बत्ती में हो रहा है कुछ कि नहीं। ये देखिए हम हाथ से पकड़ रहे हैं तो इसमें कुछ नहीं हो रहा है, ये देख सकते हैं बिल्कुल निकल कर गई है। तो इतनी सारी देखिए धूप बत्ती वेस्ट हो गई है। अब ये जो कटोरी बना करके रखी थी उसको देखिए, जरा सा इसको टच करेंगे। अब देखिए इसमें अभी भी आग है, ये अभी भी सुलग रही है, तो ये काफी लंबे समय तक सुलगेगी, तो आप देख ही सकते हैं। तो इसीलिए हमने बोला था इस तरह से धूप बत्ती जलाएँ, जिससे क्या होगा ना, धूप बत्ती का सारा यूज आप कर पाएँगे अच्छे से। और ये देखिए, चलिए अब नेक्स्ट ट्रिक पर चलते हैं। अपनी वापस जो हमने पानी गर्म करके रखा था उसकी हम आइस जमाएँगे। तो आप देख सकते हैं हमारी जो बर्फ है वो एक से डेढ़ घंटे में अच्छे से जम जाती है। तो देखिए इसको हम फ्रीजर में रख देंगे जाके और आधे घंटे बाद निकाल कर देखेंगे। देखिए आधा घंटा हो चुका है और ये देख सकते हैं बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं जमी है, लेकिन आधे घंटे में कितनी अच्छी जम जम गई है बर्फ, अभी आपको हम दिखाएँगे निकाल कर। तो ये देखिए गाइस, ये देखिए कितने अच्छे से जम गई है बर्फ हमारी। तो I hope आपको ये छोटी छोटी सी ट्रिक अच्छी लगी होंगी। तो जब भी बर्फ जमाएं आप गर्म पानी करके जमाएं तो वो बहुत जल्दी जमेगी और बहुत अच्छे से जम जाएगी। और देखिए ट्रांसपेरेंट भी जम रही है बर्फ। तो I hope ये छोटी छोटी सी ट्रिक एंड tricks आपको अच्छी लगी होंगी। अगर अच्छी लगी तो please like, subscribe and share करिएगा। कमेंट करना ना भूलिएगा, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं तो मन थोड़ा सा उदास हो जाता है। तो प्लीज़ अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक करिए, नहीं अच्छी लगती तो आप डिसलाइक करिए, डिसलाइक का कमेंट कर दीजिए, लेकिन हमें समझ में तो आए। तो इसलिए मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। और इस गर्मी इंजॉय करिए अपनी इस तरह की ठंडी ठंडी बर्फ को जमा कर।